ब्रेक के बाद रुख करेंगे न्यूस बुलिटन के ओर इस न्यूस बुलिटन में बात होगी बल्या की जहां मनियर में साहिति सदन पुस्तकाले के तेरवे एवं युवा संगठन के उननी स्वे स्थापना दिवस पर गोपाल जी युवादवारा भवे कारक्रम का आयूज किया गया आगे चर्चा करेंगे सिकंद्राबाद की जहां दो पक्षों में हुए विवाद में जम कर हुआ पत्रा ऐसी तमाम खबरों पर विस्तार से होगी चर्चा खबर बल्या से है जहां मनियर में साहिति सदन पुस्तकाले के तेरवे एवं युवा संगठन के उननी स् किया गया मुखी अतिती बीजिपी विधाय केतकी सिंग ने निराला कृत राम की शक्ति पूजा के मंचन का दीप प्रजुले तेवं विद्वत पूजा अर्चना कर शुभारंब किया इस कारक्रम को देखने के लिए भारी संख्या में लोग देखने के लिए जुटे हर व विस्तांसत रविंद्र कुश्वाहा पूर्वमंत्री राजधारी सिंग समेत तमाम लोग पहुँचे बलिया से सीन्यू समवदाता आनंदूबे की रिपोर्ट ललतपुर के महरोनी तहसील के अंतरगत ग्राम खीरिया लटकंजु के कमल अहरवार ने महरोनी थाना प्रभारी को प्राथना पत्र दे कर बताया कि शुकुरवार दो पहर दो बजे एक अग्यात वेक्ती घर पर आया और कहने लगा कि तुमारी लड़की की शादी अभी हुई है तुमने कौन-कौन सी वस्तू आभूशन दहेश दिया है मैं सरकारी विभाग से आया हूँ तो मैं सरकारी लाप के लिए बानपुर जाना ह जैसे ही मैं बानपुर के लिए रवाना हुआ तो वह अग्यात वेक्ती वापस घर में आया और आभूशनों की फोटो खीचने की बात कहकर मेरी लड़की से कहने लगा जिसकी शादी चार माँ पहले हुई थी लड़की ने सारे आभूशन उसके सामने रख दिये फोटो ख परिवार ने कोतवाली महरोनी प्रभारी को प्रार्थना पत्र दिया है और मांग की है कि अज्यात वेक्ती के खिलाफ कारेवाही के साथ आभूशन भी दिलवाए जाए कर दो जाना है तो लोग बानपुर चले गाए पर लोटकी आए तो लड़की से बोला कि तुम पोड़े ने काले कि तम आरे पापा मंगारे शुल लड़की ने दे दी लड़की कि कपी घटना है यह कंद देढ़ बजी अज़ी देड़ बजे की बात बोले के तुम तज्यार हो जाओ उस लड़की बोली कापड़ा पेर के हमां आरहे हैं आज घंदा में आरहे तुम कपड़ा पेरो वात इतने सरह बहुत गाड़ी जबाकर थे लागा ललतपुर से सीन्यू संबदाता विकास सोनी की रिपोर्ट रौतास जुले में नाशनल हाइवे पर सड़क दुरघटना में एनेच दो पर सफाई कर्मी की मौत होने पर शिफसागर भमौर के पास आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर दिया जिससे करीब दो घंटे तक आवा गमन बाधित रहा म्रतक सफाई कर्मी शिफसागर थानाशेत्र के बरेला गाउं के मुखराम का 40 वर्षिय पुत्र दारा पासवान बताये गया घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर दिया वहीं घटना की संबन्द में म्रतक के परिजनों ने बताया कि प्रतिदिन की तरह सड़क सफाई कर्मी ड्यूटी पर था जहां अनियंत्रत एक पिकप ने टक कर मार दी जिससे एक सफाई कर्मी को हलकी चोट आई मैं दूसरे सफाई कर्मी की मौत हो गए आक्रोशित लोगों को पुलिस ने समझा बुझा कर सड़क से हटाया तब जाकर सड़क पर आवा गमन शुरू हो सका किया मने घां सुस्किया कर दो आप को नहीं है रोड भी जाम होता है जी से घटना हुआ है यह मसीन चला रहते पिछे से आया इस पीड में मार दिया धास जना मारते हुए जाकर मेडिन पर जगा उसके बाद हमको भी इठो कर मार आए क्या नाम है उनका जिनका एक्सिरेंट हो था नाम पसुरू दारा दारा पसुरू आपका नाम क्या पसुरू आपको भी चोट लगा हुए हमारा हल्का फुलका है ठहुना में कैसे कर ता हुए कजनका रियर नाम है काण चीजबर कॉन चीजबर काम करता था लोग वह जाड़ी मार दिया रहा था चाहां पर लोगा है वह जाड़ी में कामने काम ने कांवे वला में हैं एन एचाइव ला में रहताज से सीन्य संवधाता पंकच कुमार की रिपोर्ट गुलावटी में दो पक्षों में हुए विवाद में जम कर पत्राव हो गया दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर जम कर पत्राव किया एक पक्ष ने अपने घर की छट पर खड़े होकर दूसरे पक्ष पर पत्राव किया सूशना पाकर पुलिस मौके पर पहुँची पुलिस ने कई लोगों को हिरासत मिलिया है जानकारी के अनुसार हापुड रोड इस्थित अलीशा गार्डन में रास्ते को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया सूशना पाकर पुलिस भी मौके पर पहुंची पुलिस ने मौके पर पत्राप कर रहे हैं लोगों को खदेडा घटना के बाद भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुंचा और कई लोगों को हिरासत मिलिया पुलिस अपनी आगे की कारेवाही में जुटी है सिकंद्राबाद से सीन्यूस मुदाता कृष्णा की रिपोर्ट फिलाल के लिए बुलेटन में बस इतना ही देश तुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे हैं सीन्यूस भारत